यहां धूम दड़ाका तो होगा जब T20 क्रिकेट का एक्शन आपको देखने को मिलेगा और मुकाबला है भारत और पाकिस्तान के बीच एक्साइटेट फान्स है हम भी एक्साइटेट है फुल आउस है आप देख सकते हो कि दर्शक इतने डिले होने के बाद भी हार नहीं माने है वहाँ पे वेट किया है उन्होंने ना पड़ेगा लेट्स प्लेए पहली गेंद के लिए हो जाईये तयार नई बॉल किसके हाथ में है रिनुका ठाकुर के करीबी मामला अभी तक एक भी रन नहीं मिला पहरी किनारा और पहली सबलता लीजिए विकेट ले ली है मेगना सिंग ने और वापस जाना पड़ेगा डगाउट इरम जावेद को खाता नहीं खुला है पाकिस्तान की टीम का और पहली कहा कि मुझे भी क्रिकेटर बनना है और मुझे गेंदवाजी करनी है इस बीच एक रन और मिल जाएगा ओ पहुंच गई पहुंच गई साथ साथ रेनुका ठाकुर को भी ले चली वहाँ पे हर्मन फील्डर थी तो तोड़ा जल्द बाजी दिखाना ही था बल्ले बास दीपती शर्मा को लाई है गिंद बाजी के लिए वाची फिल्ड लाजवाब फिल्ड रन आट कम अका भी हो सकता था क्या ये विकट है रेनुका ठाकुर को और यस्टिका भाट्या को तो लगता है कि विकेट मिल गई ये जिए पाई पाई बाक फो में इस वन दुट आटाउट करने रिनुका ठाकुर ना तीसरा ओवर शुरू करती में हवाई रुख अपनाया है और चार रन मिल जाएंगे खासा प्रेशर बन रहा था मुनीबा के उपर क्योंके तेरह गेंदे से पहले खेल चुकी थी आखिर का रिलीश शॉट डूंडा इनुका ठाकुर के उपर उस बार ओन साइड पर बाउंडरी राइडर है लेकिन गेंद से बहुत दूर चार और मिड्रिकेट की दिशा में आखरी ओवर है ये पावर प्ले का और वो भी भारत बनाम पाकिस्तान जैसे मैच में चोटी गेंद टॉप एज मिला लेकिन फिर से कोई फील्डर वह मौजूद नहीं चार रन और दिशा बिल्कुल सटीक थी छका दिया था मुनीबा को किसमत में साथ दिया अब एक बार फिर से हवा में बॉल है कैश करने के डाइव लगाई पहुंच नहीं पाई लिस्क तो देना होगा अगर पाकिस्तान को 120-30 का स्कॉर चाहिए और ऐसे स्टोक्स खेलें तो जरूर एक सो 20-25 बन सकते हैं बहुत ही शांदार एक तरह से आडा मारा अक्रास दो लाइन लेकिन बांडरी लांग के बाहर बचा हुआ है मेगना के दो ओवर पाकी सब ओवर स्पिनर्स को डालने पड़ेंगे बड़ी लिए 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 प्लम इन फ्रांट एक बड़ा विकेट मिला कप्तान बिस्मा क्याव डिवी लिया है क्योंकि सेटल बैट बैटर है और अगर लग उनके साथ होची कि मुझे के पूल ट्र अब कोई जाइश नहीं एक और विकेट आसानी से अपनी नीद में भी एक ट्याच पकड़ लेती इस नेराना अटके एक बाद फिर से वही प्रयास अब जैमी नहीं पहुंच पाएगी लोग लेक काटर का प्रयास है बॉल आसमान में और फिर जैमी के हाथों में एक बार फिर से विकेट चटका आई है रेनुका ने और रौनक लाई है अब ने पहुंच सके हैं यह है बड़ा सवाल फिल्हाल तो कॉमंट्री वोक्स में पहुंच गई है वेदा कृष्णमूर्ती मेरे साथ मैं हूरावन बानोड और पहली गेन पर तेर्वे ओवर की चौका अलिया के नाम जब अंते मोवर्स में आपको एक बड़े हिट्टर की जरूरत थी लेक विफोर की अपील है लेकिन नौट आउट पॉंट अफ कॉंटक्स है दो स्टंप की लाइन के बाहर था क्या यहां पर रिव्यू लेंगी शायद रिव्यू ले लिया है पाँच सेकिंड बचे थे ड आउट पर रिव्यू लेंगा आउट अपके लेकि कही रॉट ए तोनी ओस्तंपिंग कैल ये मांगे यहां पर श्यदेग पर फिर था रिव्यू करना पड़े यह नोट आउट का इन्रे आएगा था यह तोड़ा दी रहे था एरा नोट का मौका और इसमें तो इतना समय था कि इंतजार करके भी बेल्जटा सकती दी वही किया शेफाली वर्मा ने इसी रहे सोलवा और उठार उनके नाम और चार ओवर का स्पेल देखने को मिल सकता है उनसे चार रन मिल जाएंगे ऐसा लगा नहीं था जिब शॉट खेला था कि चौका होगा और बिल्कुल सीधा खेला च्के डाला था अच्छी बोली बोली प्रदाशन एंफिल्ड को एक बार आपकरादे तो चार तो मिलेंगे ओवर को समाप्त किया बाउंडरी के साथ सिंगल डिरेक्ट हिट और ये करीवी मावला हो सकता है तीन स्टंप्स थी एम करने के लिए मिड़ ये सो विक्ट्स आ ब्रोकन इंडरी तो मेंडरी के बीच ये डिसिजन आएगा आउट का अक्री के इंड सोवर की क्या ये कॉटन बोल्ड है अपील तो कर रही है शफाली वर्स को मेंडरी सार्ट सर्थ ये फिंगर्स अंडरी बॉल कि ये जूम इन आप फो मेंडरी स्क्वी वजे नहीं है डिसिजन बदलने का तो सॉप सिगनल आउट का था आउट का ही सिगनल रहेगा विचाइफट ये बिल्कुल जी हाँ हाइब्रिड सते है ये जिस पर मुकाबला खेला जा रहा है राउन दो ट्रैक सिंगल तो मिलेगा ही क्या दो की तलाश होगी जी हाँ और रॉन आउट का भी मौका है विकेट होनी चाहिए बिल्कुल होगी एक और रॉन आउट आज की पारी में पाकिस्तान के लिए ये अनाम अमीन लिवाजी करने के लिए आई है पाकिस्तान की बोलिंग की पहली बॉल शिफाली के सामने हलकी सी मूव्मेंट मिली है करीबी मामला था लेकिन पहला रान ये भारत का कॉमजी बॉक्स में मेरा नाम है तीश्ट क्राल स्वागत करता हूं एक बार फिर से वेदा कृष्णमूर्ती का जाहेंगी आज बड़ा शॉट इसी बीच प्रती मांदना का पहला चक्का भारतिये पारी का स्विधी मांदना के बल्ले से बिच गाप ने मिल रहा ऑफ साइट पर उच्प! आपने जिख्र किया स्विधी मंदना की स्ट्रोक मेकिंग का एक और मुजायरा क्या कदा दिखाती है एक चित्र बनाती है इसलिए कमफ़टबली का वसके उपर से बॉल मारने में सक्सेस्फुल रही है अच्छी लेया में लग रही है पहली मैश में भी बड़ी अच्छी लेया में लग रही थी बड़ उन्होंने विकेट थ्रो किया था यहां पर कमाल का शॉट देखिए लुट फुठाइए हर बार रीपले देखेंगे हर बार अब सरहाना करेंगे सुर्थी मांदना की कि ऑफ साइड पर कहते हैं कि स्मिती मंदना बहुत अच्छी से खेलती है बट यह उनका फेवरेट शॉट है जो पिक अप पुल जो खेल के साथ खिलवाड कर रही है इस बार जैसे सुई में से धागा डालते है वैसे ही पच्छिस वे है भारत का स्कोर यानवे पहला बड़ा शॉट खुल कर खेला शेफाली वर्मा ने संकेत दिया अपने आकराम अग्रवईये का यह तो पिक अप शॉट था अपना पावर दिखा रही है शेफाली वर्मा अगर आप देखोगे तो बॉल पिछो के जब शिन हाइट पर आया है वहाँ पर उन्होंने मारा है बहुत कैच की मांग है टॉप एज हुआ था लेकिन इंफीर्ड के पार चार रन और भारत के टीम के लिए बारा रन आ चुकी है आखरी बॉल क्या शेफाली वर्मा एक और बाउंडरी के लिए जाएगी जीहां बिल्कुल गई इस बार मिड़ ओफ की उपर से चौक के पे चौक का भैतरीन ओवर एक तालिस रन है चार ओवर के बाद भारत के शॉट बॉल और उसरा खामियाजा भुकतना पड़ेगा स्क्वेल एक पर फील्डर तेनाथ थी लेकिन तब भी स्प्रिती मांदना को चार रन मिल जाएंगे स्टेप आउट हवा में कोई फील्डर वहां मौजूद नहीं और अगर फील्डर मौजूद भी होती तो कोई फाइदा नहीं होता क्योंकि स्प्रिती मांदना ने एक और बार च्छेरान मार दिये हैं कदमों के इस्तमाल करते वे उनने बड़िया एक्सिक्यूट करिया स्प्रिती मंदने फील्ड के साथ जैसे अब कह रहते हैं किलवाड हो रही है यह हर बॉल पर कोशिश करिया कि बाउंडरी या सिक्स मारे दोना बैटर्स स्ट्राइक रेट देके इतना बड़िया स्ट्रा के साथ बाउंडरी मारी है ताकत के साथ नहीं एक बार फिर से चार रग क्या कमाल की बल्लेबाजी चल रहे हैं आपर पाकिस्तान बोलिंग अटैक के पास कोई जवाब नहीं है इस आखरामक रवाईये का वर्ल्ड कप में ने टरन रिक के बज़े से बाहर हुए थे बारत क की टीम तो वह दिमाग में रहे गहां डेट वसिन अब शिफाली की शकल से ही पता चल रहा था कि उन्होंने एज धून लिया था पहला विकेट तूबा को मिलता हुआ शिफ शिफाली सोलर रन मना के अब और दूसरा कहीं जो निर्ने लिया था पहले बल्लेबाजी करने का वह बैकफार तो नहीं कर गया लिए लगता है कि बैकफार करी गया बहुत लेट खिला आप देगे कॉंसिटेंस लेवल कितना है कि यह दिस्क हाई रिस्टोप था अगर मिस करते तो बोल्ड हो जाते थे लेकिन शूर अफट टच इश्विसन का जो ग्राउंड है जहां पर सारे मुकाबले खेले जा रहे हैं डाउन दो ट्रैक आई स्मृति मांधना उचाई मिली दूरी भी मिली और इसी के साथ अर्ध शतक भी पूरा किया लाजवाब बैटिंग श्रीति मंधना किया बादी शाप बादी सुन्दर हाफ सेंचरी इस तरह से शुरू से स् किलाफ यह जिस तरह से स्टेप डाउन करके लॉफिर स्टेट ग्राइब यह बदा बाजी ठीक ठाक टीटी कैंट इस तरह सकता था यह शोट एक्स्ट्रा कवर पे चांस था लेकिन चारन मिल जाएंगे मेगना को अगाउड जो है बहुत खुशल की दो मेडों मेगना है मेगना के लिए ओवर की समाप्ती थासी पर एक भारत है वो एक्शन में दिखेंगी भारत की वीट्लिफ्टर कैच का मौका हो सकता था तो रन और मेगना के नाम अगर नाबाद पारी खेल जाती है मेगना प्रसर टाइमिंग बन जाती है शॉट्स की जैसे ही बोला विकेट गर गई डाउन दे ट्रैक आई और बिल्कुल गेंद को रीड ही नहीं किया बीट हुई फ्लाइट में भी मिडल स्टंप पीछे 58 पर स्मिर्थी वांदना स्ट्राइक पर होंगी इस नए ओवर की शिरुवात में फातिमा सना अपना तीसरा ओवर डालने के लिए तैयार राउंड विकेट चल्दी मैच खतम करना चाह रही है लेकिन इस बार बाउंडरी नहीं मिली कोशिश तो वही थी काहूँ पिछले मैच में आपने ट्रै किया था नंबर तीन पर इस मैच में मेगना आई तीन पर स्मृती मांदना मैच खत्म करती हुई इस बाउंडरी के साथ और भारत ने Commonwealth Games Birmingham 2022 में पहली जीत दर्ज कर लिए इस टॉर्नमेंट के अंदर Birmingham के अंदर आठ विकेट से हराया पाकिस्तान को नाबात पारी हुआ हुआ हुआ